नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 23 दिसंबर, दिन शनिवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार ने कई राज्यों को पीछे छोड़ सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार किए अपने नाम। व्यावसायिक पाठ्यक्रम को लेकर बिहार सरकार की नई पहल। कोरोना को लेकर Nitish Kumar की स्वास्थ्य विभाग के साथ अहम बैठक। आवेदन की अंतिम तिथि और आयु सीमा को लेकर Bihar Special TET 2023 की जरूरी सूचना। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच के सीरीज से पहले भारतीय टीम की बढ़ी मुश्किलें। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बारहवीं पास उम्मीदवार Multipurpose Health Worker और Pharmacist के पदों पर करे आवेदन। Odisha subordinate staff selection commission द्वारा भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती Pharmacist जैसे कई पदों के लिए आई है, जिसमें भर्ती के माध्यम से कुल दो पद भरे जाएंगे। इन पदों में Pharmacist के लिए 1002 पद तो वहीं Multipurpose Health Worker के लिए चौदह सौ इक्यावन रिक्त पद भरे जाने हैं। आवेदन प्रक्रिया 22 दिसंबर से ही शुरू है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 जनवरी 2024 तक है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट ossc.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। वहीं Pharmacist पदों पर अप्लाई करने वाले उम्मीदवारों के पास साइंस स्ट्रीम से बारहवीं पास होने का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा जो उम्मीदवार Multipurpose Health Worker के पदों पर अप्लाई करना चाहते हैं, उनके लिए जरूरी है कि उन्होंने फार्मेसी में डिप्लोमा किया हो। उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु 21 वर्ष और अधिकतम आयु 38 वर्ष होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को इसमें छूट दिए जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। आधिकारिक वेबसाइट और नोटिफिकेशन लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। बिहार ने कई राज्यों को पीछे छोड़ सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार किए अपने नाम। नई दिल्ली में प्रतिष्ठित चौदहवें एग्रीकल्चर लीडरशिप अवार्ड्स 2023 का आयोजन देखने को मिला। इस दौरान फसल उत्पादन में सर्वश्रेष्ठ राज्य के पुरस्कार से बिहार को सम्मानित किया गया। बता दें कि बिहार को यह पुरस्कार फसल उत्पादन में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और केरल के राज्यपाल न्यायमूर्ति पी सदाशिवम की अध्यक्षता में प्रतिष्ठित जूरी पैनल द्वारा दिया गया है। कृषि विभाग के सचिव संजय अग्रवाल ने समारोह के दौरान केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा से पुरस्कार प्राप्त किए। इस मौके पर संजय अग्रवाल द्वारा कहा गया कि फसल उत्पादन में बिहार की सफलता का श्रेय एक व्यापक दृष्टिकोण को दिया जाता है, जो प्रौद्योगिकी, अनुसंधान और सामुदायिक सहभागिता को एकीकृत करता है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Sonakshi Sinha के बारे में। Sonakshi Sinha एक भारतीय अभिनेत्री हैं, जो कि प्रसिद्ध बिहार के बॉलीवुड अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा की बेटी हैं। इनका जन्म 2 जून वर्ष उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। इन्होंने वर्ष 2005 में मेरा दिल लेके देखो जैसे फिल्मों के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइन का काम भी किया। इसके बाद इन्हें वर्ष 2009 में लैक्मे फैशन वीक में रैंप वॉक पर चलने का मौका भी मिला। उन्होंने सलमान खान के साथ प्रसिद्ध फिल्म दबंग में भी काम किया है। साथ ही प्रसिद्ध गायक हनी सिंह के साथ सॉन्ग एल्बम भी बनाए। इसके अलावा सोनाक्षी कलंक और खानदानी सफाखाना जैसे कई प्रसिद्ध फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं।
व्यावसायिक पाठ्यक्रम को लेकर बिहार सरकार की नई पहल। राज्य सरकार द्वारा व्यावसायिक पाठ्यक्रम को लेकर एक नई पहल की गई है। दरअसल इसके तहत प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री व्यावसायिक पाठ्यक्रम मार्गदर्शन एवं उत्प्रेरण योजना को शुरू किया है, जहां हर सत्र में तीन हजार की दर से प्रति छात्र छात्राओं को प्रोत्साहन राशि दे होगी। इसमें राज्य के दस शैक्षणिक संस्थानों में योजना के अंतर्गत कैट या मैट मैनेजमेंट से संबंधित रोजगार परक परीक्षाएं, क्लैट और न्यायिक सेवाओं से संबंधित परीक्षाएं एवं सात विश्वविद्यालयों में उच्चतर शिक्षा में प्रवेश हेतु NET, GATE, JAM, JRF, PhD, MPhil आदि प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी निःशुल्क होगी। इसमें प्रशिक्षण अवधि छह महीने के लिए रखी गई है। वहीं उपलब्ध सीटों की संख्या एक सौ बीस है। बता दें कि ये प्रशिक्षण सत्र में ग्रीष्मकालीन सत्र अप्रैल से सितंबर तक होंगे, तो वहीं शीतकालीन सत्र अक्टूबर से मार्च तक रहेंगे। यदि आपको इस संबंध में अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जा सकते हैं। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। कोरोना को लेकर Nitish Kumar की स्वास्थ्य विभाग के साथ अहम बैठक। देश के कई राज्यों से कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि के बाद बिहार से भी कोरोना मरीजों की पुष्टि की गई है। कोरोना के बढ़ते खतरे को देख सीएम नीतीश के नेतृत्व में स्वास्थ्य विभाग की अहम बैठक हुई। इस बैठक में डिप्टी सीएम और स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव भी मौजूद देखे। इस दौरान कुछ जरूरी दिशा निर्देश भी दिए गए हैं, जिसमें आरटीपीसीआर करवाने, मास्क लगाने, अस्पतालों में जरूरी की चीजें जैसे बेड और ऑक्सीजन उपलब्ध करवाने की बात कही गई है। बता दें कि बिहार में अब तक दो कोरोना मरीजों की पहचान की गई है। दोनों ही मरीज की ट्रैवल हिस्ट्री रही है, जिसमें से एक मरीज केरल की यात्रा से वापस आया था, तो वहीं दूसरा मरीज असम से लौटा था। ऐसे में दोनों ही मरीजों को होम आइसोलेशन के लिए कहा गया है। नए साल में पिकनिक मनाने के लिए राजगीर जा रहे पर्यटक जान लें ये जरूरी बातें। नए साल आने में अब महज कुछ दिन ही बचे रह गए हैं। ऐसे में कई लोग हैं जो इस दिन बिहार के कई पर्यटक स्थलों पर घूमने की प्लानिंग बना रहे हैं। यदि आपके इस प्लानिंग लिस्ट में राजगीर भी शामिल है तो यह खबर जानना आपके लिए बेहद ही जरूरी है। दरअसल राजगीर में पर्यटकों के बीच प्रसिद्ध नेचर सफारी और जू सफारी बंद रहने वाला है। हालांकि इसके अलावा आप राजगीर में और भी कई खूबसूरत जगहों का दीदार कर सकते हैं, जिसमें वेणु वन, सोन भंडार, घोड़ा कटोरा, रोप वे, पांडु पोखर, राजगीर कुंड, विश्व शांति स्तूप, साइक्लोपियन वॉल, पावापुरी जल मंदिर, nalanda खंडहर और म्यूजियम शामिल है। इसके अलावा राजगीर आने वाले पर्यटक तांगा की सवारी भी कर सकते हैं। दरअसल तांगा घोड़ा गाड़ी को कहते हैं। सवारी खींचने वाले घोड़े को बड़े ही अच्छे तरीके से तैयार किया जाता है, जिसे देखकर पर्यटक काफी आकर्षित होते हैं। हालांकि राजगीर पर्यटकों के बीच अपने नेचर सफारी को लेकर भी ज्यादा प्रसिद्ध है। इसके बंद होने से यहाँ घूमने आने वाले लोग glass bridge, shooting suspension bridge, zip line, तीरंदाजी और राइफल शूटिंग आदि एक्टिविटीज का मजा नहीं ले पाएंगे। वहीं जू सफारी के बंद रहने से पर्यटक खुले में जंगली जानवरों को नहीं देख पाएंगे।
बिहार के बेगूसराय में इस दिन लगेगा जॉब कैंप। शिक्षित एवं बेरोजगार युवाओं को शासन प्रशासन रोजगार उपलब्ध करवाने को लेकर हर संभव प्रयास कर रहा। इसके लिए कई जॉब कैंप का आयोजन भी करवाया जा रहा। इसी कड़ी में खबर सामने आई है कि श्रम संसाधन विभाग द्वारा बेगूसराय जिला नियोजनालय में 26 दिसंबर को जॉब कैंप लगवाए जाएंगे। इसका समय सुबह 11 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक रहेगा। इस जॉब कैंप में 18 से 35 वर्ष के बेरोजगार भाग ले सकते हैं। इस जॉब कैंप में शामिल होने के इच्छुक अभ्यर्थी एनसीएस पोर्टल पर अपना निबंधन जरूर करवा लें। इस जॉब कैंप को लेकर जिला नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश द्वारा बताया गया है कि निजी क्षेत्र की बड़ी कंपनी वेल्सपॉन इंडिया लिमिटेड द्वारा ट्रेनिंग ऑपरेटर के पदों पर आठवीं पास से लेकर आईटीआई तक के 100 बेरोजगारों का चयन करके गुजरात में काम देगी। इनका वेतन साढ़े बारह हजार रुपए से लेकर साढ़े पंद्रह हजार रुपए तक होगा। साथ ही इन्हें रहने और खाने की सुविधा भी दी जाएगी। मिशन चंद्रयान तीन में इसरो की सफलता पर एक और खबर आई सामने। अभी हाल में ही चार महीने पहले चांद के दक्षिणी ध्रुव पर भारत के तीसरे मून मिशन चंद्रयान तीन ने सफलतापूर्वक लैंड कर इतिहास रचा था। इस सफलता के बाद चांद के दक्षिणी ध्रुव पर अपने यान लैंड करवाने वाला भारत दुनिया पहला देश बन गया था। अब इसी को लेकर इसरो ने एक और जानकारी दी है, जहां यह बात सामने आई है कि इसरो को चंद्रयान तीन मिशन के लिए प्रतिष्ठित अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आइसलैंड के हुसाविक में स्थित एक्सप्लोरेशन म्यूजियम में ने 2023 लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज से इसरो को उसके सफल चंद्रयान तीन मिशन के लिए सम्मानित किया। इस पर भारतीय दूतावास ने सोशल मीडिया एक्स के जरिए बताया कि यह पुरस्कार चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास अंतरिक्ष यान की पहली सॉफ्ट लैंडिंग और चंद्रमा संबंधी खोज को आगे बढ़ाने एवं आकाशीय रहस्यों को समझाने में योगदान देने में इसरो के अदम्य जज्बे की सम्मान प्रदान करता है। आवेदन की अंतिम तिथि और आयु सीमा को लेकर Bihar Special TET 2023 की जरूरी सूचना। बिहार विशेष विद्यालय अध्यापक पात्रता परीक्षा 2023 में आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने और आयु सीमा में छूट को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जरूरी सूचना सामने आई है। दरअसल बोर्ड द्वारा जारी किए गए नोटिस में कहा गया है कि संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि निदेशक प्राथमिक शिक्षा शिक्षा विभाग बिहार patna में आलोक में सभी वर्गों के अभ्यर्थियों को आयु सीमा में 10 वर्षों की छूट दी जा रही है। बता दें कि 27 दिसंबर 2023 तक BSSTET के लिए ऑनलाइन आवेदन करने और आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि कर दी गई है। बिहार बोर्ड द्वारा कहा गया है कि बाकी सभी शर्तें यथावत रहेंगी। ऑनलाइन भुगतान करने वाले यूजर्स के लिए जरूरी सूचना। आज के इस डिजिटल युग में हम में से कई लोग ऐसे हैं जो ऑनलाइन लेन देन करने में सक्षम हैं। हम में से कई लोग ऑनलाइन पैसे के लेन देन के लिए गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम या ऑनलाइन बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं। यदि आप भी इनका इस्तेमाल करते हैं तो जरूरी है कि आपके पास यूपीआई आईडी हो। बता दें कि इस मामले पर भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, जहां यह बात सामने आई है कि यूपीआई यूजर्स के लिए एक्टिव होना जरूरी है। अगर पिछले एक साल में किसी तरह का कोई लेन देन नहीं हुआ है तो उनकी यूपीआई आईडी डीएक्टिवेट कर दी जाएंगी। इसलिए यूपीआई यूजर्स 31 दिसंबर तक अपना अकाउंट एक्टिव कर लें ताकि आपका अकाउंट डीएक्टिवेट ना हो पाए। बता दें कि यूपीआई आईडी को एक्टिव करने के लिए लेन देन करना जरूरी होता है। यह लेन देन आप बिल पेमेंट, फोन रिचार्ज आदि के जरिए कर सकते हैं। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे गोगाबिल झील के बारे में। यह झील बिहार के katihar में मौजूद है। यदि आपको खूबसूरत पक्षियों का दीदार करना पसंद है तो उसके लिए आप बिहार के katihar में गोगाबिल झील आ सकते हैं, जो कि बासठ प्रजातियों के पक्षियों का बसेरा है। यह झील पूरे 217 एकड़ में देखने को मिलेगा। इस झील को बिहार सरकार द्वारा अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया है। साथ ही इस स्थान को बिहार सरकार ने एक पर्यटन स्थल के रूप में भी विकसित करवाया है। हर साल की तरह इस बार भी गोगाबिल झील पर पैंतीस सौ प्रवासी पक्षियों ने अपना डेरा डाल लिया है। इन्हीं पक्षियों में से एक है यूरोप तथा साइबेरिया से आने वाले पक्षी नॉर्दर्न लैपविंग यानी सहबाज टिटहरी। ये पक्षी अपने खूबसूरती और शांतिप्रिय होने के कारण लोगों के बीच जाने जाते हैं। इन पक्षियों का बसेरा भी इन दिनों आपको गोगाबिल झील पर देखने को मिलेगा, जो कि झील की खूबसूरती में मानो चार चांद लगा रहे हों। बाहर से आने वाले ये प्रवासी पक्षी हर साल शुरुआती ठंडे में आते हैं और मार्च खत्म होते ही यहाँ से अपने देश को लौट जाते हैं। आकाश में उड़ने वाले यह स्वतंत्र प्राणी अपनी खूबसूरती को पंख फैलाकर ही बयां कर जाते हैं। इस झील पर कई पक्षियों की चहचहाहट तो हमें एक अलग ही एहसास करवाती है। इस दिन sitamarhi से अयोध्या के बीच इन रूटों से होकर गुजरेगी देश की पहली वंदे भारत साधारण। देश की पहली वंदे भारत साधारण को चलाने की तैयारी sitamarhi से अयोध्या के बीच शुरू की जा चुकी है। इस वंदे भारत में यात्रियों को स्लीपर कोच देखने को मिलेंगे, जिसे आगामी वर्ष से नियमित रूप से चलाना शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि इसे चलाने से पहले इसका ट्रायल रन शुरू होगा। इस ट्रायल रन के लिए 24 दिसंबर की तारीख तय की गई है, जिसे शाम के समय तीन बजे दरभंगा से होते हुए कमतौल, जनकपुर रोड, sitamarhi, बैरगनिया, घोड़ासहन, रक्सौल, नरकटियागंज वाया सिकटा होते हुए वाल्मीकि नगर, कप्तानगंज के रास्ते अयोध्या तक लाया जाएगा। इसे लेकर sitamarhi रेलवे स्टेशन अधीक्षक सुरेंद्र कुमार सिंह द्वारा बताया गया है कि ट्रेन ट्रायल से पूर्व तैयारी के निरीक्षण के लिए 22 दिसंबर को हाजीपुर रेल महाप्रबंधक अनिल कुमार खंडेलवाल sitamarhi रेलवे स्टेशन पहुंच रहे हैं। ट्रायल में चलने वाले इस ट्रेन में वरिष्ठ अधिकारीगण और सुरक्षा अधिकारी सवार होंगे। साथ ही तीनों जोन के महाप्रबंधकों को डीआरएम और वरिष्ठ परिचालन प्रबंधकों द्वारा ट्रेन के मार्ग की निगरानी होगी। बेतिया दौरे पर पहुंचते ही फूल माला और आरती से के के पाठक का हुआ भव्य स्वागत। आपने कई बार के के पाठक को लेकर हो रहे विरोध की बात तो सुनी ही होगी, लेकिन आपको बता दें कि जितने के के पाठक के विरोधी हैं तो उनके प्रशंसकों की संख्या भी कम नहीं है। दरअसल बीते ही दिनों जब के के पाठक बेतिया के चनपटिया प्रखंड के कुमारबाग में शिक्षकों के प्रशिक्षण संस्थान में निरीक्षण के लिए पहुंचे तो उनके यहां आते ही शिक्षकों ने उन्हें फूल माला पहनाकर फूलों की वर्षा और आरती के साथ जोरदार स्वागत किया। इस तरह से अपना स्वागत होता देख के के पाठक भी अभिभूत हो गए। इस दौरान उन्होंने जिले के एमजेके कॉलेज कुमारबाग डाइट प्रशिक्षण केंद्र बेतिया विपिन हाई स्कूल का दौरा भी किया। इस दौरे में उन्होंने शिक्षकों की उपस्थिति का हाल जाना। साथ ही उन्होंने कहा कि किसी भी स्थिति में प्रशिक्षण के दौरान अवकाश स्वीकृत नहीं किए जाएंगे। साथ ही उन्होंने प्रशिक्षण केंद्रों पर सुविधाओं को भी बढ़ाने की मांग की। इस दिन होगी बिहार कैबिनेट की अगली बैठक। खबर आई है कि बिहार कैबिनेट की बैठक 26 दिसंबर को होगी। इस बैठक के संबंध में बिहार कैबिनेट विभाग द्वारा पत्र भी जारी किए जा चुके हैं। साथ ही विभाग ने बैठक को लेकर सभी विभागों को निर्देश भी दिए हैं। बता दें कि कैबिनेट की बैठक बीते दो सप्ताह से नहीं हो पा रही थी। इससे पहले कैबिनेट की 5 दिसंबर को बैठक हुई थी, जहां बैठक के दौरान कुल 23 एजेंडों पर मुहर लगी थी, जिनमें वायु प्रदूषण को रोकने के लिए इलेक्ट्रिक वाहन और इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन को स्थापित करने से लेकर सरकार द्वारा सब्सिडी देने जैसी कई महत्वपूर्ण बात सामने आई थी। बिहार के मौसम का मिजाज, चलिए अब जानते हैं बिहार के मौसम के मिजाज के बारे में। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों के दौरान सुबह के समय राज्य के अधिकांश भागों के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान जताया गया है। वहीं आने वाले दो से तीन दिनों में प्रदेश में राज्य के न्यूनतम एवं अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री की क्रमिक वृद्धि हो सकती है। हालांकि मौसम को लेकर विभाग द्वारा किसी प्रकार की चेतावनी जारी नहीं की गई है। बीते ही दिनों अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के साथ kishanganj और मोतिहारी में दर्ज किया गया। वहीं सबसे कम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस के साथ गया में दर्ज किया गया। patna में इस दिन से प्रो कबड्डी लीग के दसवें सीजन की होगी शुरुआत। प्रो कबड्डी लीग के दसवें सीजन की शुरुआत हो चुकी है। इस लीग में patna Pirates अच्छा प्रदर्शन करती नजर आ रही। बिहार वासियों को एक बार फिर से पूरे चार साल बाद यह प्रो कबड्डी लीग देखने को मिलने वाली है। बता दें कि इस लीग का आयोजन 26 जनवरी से patna के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में होने वाला है। यह लीग इकतीस जनवरी तक देखने को मिलेगी। इन छह दिनों तक कुल ग्यारह मैचें patna में आयोजित की जाएंगी। बता दें कि हर बार की तरह इस बार भी लीग में कुछ खास देखने को मिलने वाला है। इस बार के इंडोर स्टेडियम को Multipurpose हॉल फ्लोर को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बनाया गया है। 24 दिसंबर को Vanvar Mahotsav का होगा आयोजन। 24 दिसंबर को Vanvar Mahotsav का आयोजन बिहार के jehanabad में किया जाना है। इस महोत्सव को लेकर प्रशासन तैयारी में लग चुका है। होने वाले इस आयोजन में कई कलाकार अपनी प्रस्तुति देंगे। इन कलाकारों में लोक गायक सत्येंद्र और ममता शर्मा अपनी कला बिखेरती नजर आएंगी। बता दें कि प्रशासन द्वारा हर साल आयोजित किए जाने वाले इस महोत्सव को देखने के लिए दूर दराज से लोग पहुंचते हैं। मेजर मनोज कुमार को सैन्य सम्मान और नम आंखों से मिली श्रद्धांजलि। देश के वीर सपूत मेजर मनोज कुमार के पार्थिव शरीर को बीते ही दिनों उनके पैतृक गांव लोधीपुर अरवल में लाया गया। बता दें कि अरुणाचल प्रदेश में भारत चीन की सीमा पर मेजर मनोज कुमार ने बलिदान दिया। इस दौरान मेजर मनोज कुमार के पार्थिव शरीर के आगे कई युवक हाथ में झंडा लेकर बाइक पर सवार मनोज कुमार अमर रहे के नारे लगाते आगे बढ़ते दिखाई दे रहे थे। वीर सपूत के अंतिम दर्शन के लिए कई लोगों की भीड़ इकट्ठा हुई थी। इस दौरान सभी ने नम आंखों से मेजर मनोज कुमार को श्रद्धांजलि अर्पित की।
पुलिस ने अवैध बालू खनन पर की कार्रवाई। बिहार में पुलिस लगातार अवैध बालू खनन को लेकर कार्रवाई करती नजर आ रही। अब इसी मामले में बिहार पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल पुलिस ने 40 वैसे नावों को जब्त किया है जो अवैध बालू खनन में शामिल थे। इस दौरान 20 लोगों की गिरफ्तारी की खबर सामने आई है। हालांकि इस दौरान कुछ असामाजिक तत्वों ने पुलिस के इस छापेमारी को देखकर आक्रोशित भी हुए और इस दौरान उन्होंने नावों में आग लगा दिया। बता दें कि पुलिस द्वारा यह कार्रवाई अमनाबाद और पतलौटिया के बालू घाट पर की गई थी। इस मामले को लेकर बिहटा थाना अध्यक्ष रामशंकर सिंह का बयान भी सामने आया है। उन्होंने बताया कि इस बारे में पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी, जिसके बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और छापेमारी शुरू की। ईडी के समन के बाद भी पेश नहीं हुए तेजस्वी, अब लालू यादव के पेश होने को लेकर चर्चा तेज। लालू प्रसाद यादव और उनके बेटे डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को रेलवे में नौकरी के बदले जमीन और फ्लैट की रजिस्ट्री कराने के मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही ईडी द्वारा समन जारी किया गया है। बता दें कि 22 दिसंबर को ईडी ने समन जारी करके पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन ईडी के सामने वे पेश नहीं हुए। दरअसल ईडी से अगली डेट की मांग तेजस्वी के वकील द्वारा की गई। मिली जानकारी के अनुसार आने वाले 27 दिसंबर को ईडी लालू यादव से पूछताछ करने वाली है। ईडी इस मामले को लेकर दावा कर रही कि रेलवे में जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में नए तथ्य सामने आए हैं, इसलिए ईडी लालू और तेजस्वी से पूछताछ करने के लिए बुला रही और समन जारी किया है। हालांकि फिलहाल चर्चा तेज है कि आगामी सत्ताईस दिसंबर को लालू यादव ईडी के सामने पेश होंगे या नहीं। भागलपुर पहुंचे मोहन भागवत ने महर्षि मेही के जीवन पर बनी फिल्म का ट्रेलर किया रिलीज। बीते ही दिनों भागलपुर के कुप्पा घाट स्थित महर्षि मेही आश्रम में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत आए। इस दौरान कई साधु संत और अखिल भारतीय संतमत सत्संग महासभा के पदाधिकारी मौजूद रहे, जहां उन्होंने मोहन भागवत का स्वागत तिलक लगाकर और मंत्रोच्चारण के साथ किया। इस दौरान मेही एक वैचारिक व्यक्तित्व का ट्रेलर संघ प्रमुख द्वारा रिलीज किया गया। बता दें कि यह फिल्म महर्षि मेही की जीवनी पर आधारित है। इस दौरान उन्होंने लोगों से इस फिल्म को देखने की अपील भी की। अब राजनीतिक दल दिव्यांग लोगों के लिए इन शब्दों का नहीं कर सकेंगे इस्तेमाल। राजनीतिक दलों के लिए लोकसभा चुनाव 2024 के संबंध में चुनाव आयोग द्वारा गाइडलाइन जारी किए गए हैं। इस दौरान गाइडलाइन में राजनीतिक पार्टियों से चुनाव आयोग द्वारा कहा गया है कि वे दिव्यांग लोगों के प्रति अपमानजनक भाषा का इस्तेमाल करने से बचें। आगे चुनाव आयोग ने जानकारी दी कि हाल के दिनों में राजनीतिक चर्चा में विकलांग लोगों के बारे में अपमानजनक या आक्रामक भाषा का इस्तेमाल किया गया है। किसी भी राजनीतिक दल के सदस्यों या उनके उम्मीदवारों द्वारा इस तरह की बात की जाती है तो इसे दिव्यांगजनों का अपमान समझा जा सकता है। इन अपमानजनक शब्दों में चुनाव आयोग ने कुछ उदाहरण भी दिए, जिनमें गूंगा, पागल, सिरफिरा, अंधा, काना, बहरा, लंगड़ा, लूला और अपाहिज जैसे शब्द शामिल हैं। चुनाव आयोग ने कहा कि इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। साथ ही राजनीतिक चर्चा या चुनावी अभियान में दिव्यांगों को न्याय और सम्मान दिया जाना चाहिए। इसके अलावा चुनाव आयोग द्वारा यह भी साफ किया गया कि यदि कोई इस तरह की भाषा या शब्दों का इस्तेमाल करता है तो विकलांग व्यक्तित्व व्यक्तियों के अधिकार अधिनियम 2016 की धारा बिरानवे के प्रावधान लागू हो सकते हैं।
दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज से पहले भारतीय टीम की बड़ी मुश्किलें। भारतीय टीम के सामने भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज से पहले मुश्किलें खड़ी हो चुकी हैं। दरअसल अचानक साउथ अफ्रीका से भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली भारत लौट आए हैं। यहां लौटने की वजह उन्होंने फैमिली इमरजेंसी बताया है। बता दें कि इसकी जानकारी न्यूज एजेंसी पीटीआई की तरफ से मिली है। अब टीम इंडिया के इंट्रा स्क्वाड में भी विराट कोहली हिस्सा नहीं ले पाएंगे, लेकिन सेंचुरियन में साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले पहले टेस्ट मैच में खेलते दिखाई देंगे। वहीं मीडिया में चली खबरों के मुताबिक बीसीसीआई सूत्रों द्वारा कहा गया है कि विराट कोहली 26 दिसंबर से सेंचुरियन में शुरू होने वाले पहले टेस्ट के लिए समय पर वापस पहुंच जाएंगे। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह का जन्म नूरपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। आज के दिन वर्ष 1921 में विश्व भारती विश्वविद्यालय का उद्घाटन हुआ था। आज के दिन वर्ष 2004 में भारत के नौवें प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव का निधन हुआ था। आज के दिन राष्ट्रीय किसान दिवस मनाते हैं। आज के दिन राष्ट्रीय स्तर पर स्वामी श्रद्धानंद बलिदान दिवस मनाते हैं। आज के दिन वर्ष 1845 में भारतीय वकील डॉक्टर रास बिहारी घोष का जन्म हुआ था। आज के दिन प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ मेहर चंद महाजन का जन्म वर्ष उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बावन में प्रफुल्ला कुमार महंत का जन्म हुआ था। ये भी पेशे से एक भारतीय प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ थे। टेक ज्ञान में आज हम जानेंगे इन पांच जरूरी ऐप्स के बारे में जो मिनटों में काम को कर देंगे आसान। स्मार्टफोन जब से लोगों के बीच प्रचलन में आया है तब से लोगों के समय में बचत होने के साथ ही उनके कई काम आसान हो चुके हैं। आज हम आपको पांच ऐसे ऐप्स के बारे में बताएंगे जो आपके जीवन को और भी आसान करने में मदद करेंगे और जिनका आपके स्मार्टफोन में होना जरूरी भी है। इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे मेडिसिन डिलीवरी ऐप के बारे में। दरअसल इस ऐप के जरिए इमरजेंसी के दौरान आप अपने घर पर जरूरी दवाओं का डिलीवरी भी करवा सकते हैं। वहीं दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे डिजी लॉकर ऐप के बारे में। इस ऐप की मदद से आप दस्तावेजों का आदान प्रदान पंजीकृत कोष की मदद से कर सकते हैं। यह ऐप एक सरकारी ऐप है जो ऑनलाइन दस्तावेजों की प्रामाणिकता को सुनिश्चित करता है। इस ऐप की मदद से आपको अधिकतर समय में जरूरी दस्तावेजों के हार्ड कॉपी की जरूरत नहीं पड़ती है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितने सही उत्तर दिए हैं ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा ने बोध गया में किसका उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है अंतर्राष्ट्रीय संघ फोरम, ऑप्शन बी है बौद्ध सर्किट, ऑप्शन सी है बौद्ध संघ, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है अंतर्राष्ट्रीय संघ फोरम। हमारा अगला सवाल है, हाल ही में किस भारतीय स्टार क्रिकेटर को अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन ए है रोहित शर्मा, ऑप्शन बी है विराट कोहली, ऑप्शन सी है संजू सैमसन, ऑप्शन डी है मोहम्मद शमी।
इसका सही उत्तर है मोहम्मद शमी। हमारा अगला सवाल है, गिदेश्वर पर्वत जहां पर हाल में ही प्राचीन शैल चित्र पाए गए वह जिला बिहार के किस जिले में है? ऑप्शन ए है जमुई, ऑप्शन बी है औरंगाबाद, ऑप्शन सी है jehanabad, ऑप्शन डी है nalanda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जमुई। अब हमारा अगला सवाल, बिहार में किस स्थान पर गांधी जी ने सत्याग्रह शुरू किया था? ऑप्शन ए है patna, ऑप्शन बी है चंपारण, ऑप्शन सी है vaishali, ऑप्शन डी है गया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चंपारण। हमारा अगला सवाल, गर्मी के समय में बिहार का कौन सा शहर सबसे ज्यादा गर्म होता है? ऑप्शन ए है भागलपुर, ऑप्शन बी है patna, ऑप्शन सी है muzaffarpur, ऑप्शन डी है गया। इसका सही उत्तर है गया। बीते दिनों हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया उनके नाम है समित यादव, सादुल्ला पल्लवी, अरशद अंसारी, विकास दास, उमेश ऋषिदेव, विपिन कुमार, राजकिशोर महतो, प्रयाग सिंह, रंजित मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार में अब तक आपने किन किन जिलों का भ्रमण किया है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।